दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी मशली के बारे में बताने जा रहे हैं जो बड़े बड़े खुंखार मगरमचों को भी चुटकियों में निगल जाती है अभी तक तो हम यहीं जानते थे कि पानी में रहने वाला अगर कोई सबसे खतरनाक जीव है तो वह मगरमचों होता है लेकिन हम सब गलत हैं क्योंकि एक ऐसी मशली भी पानी में रहती है जिसके आगे खुंखार मगरमच भी सह में रहते हैं और यह मशली अपनी भूप को मिटाने के लिए मगरमचों का शिकार करती है यह मशली कोई ऐसी वैसी मशली नहीं बलके दिखने में इतनी भयानक है कि आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते तभी तो यह खुंखार मगर मच्छो को चुटकियों में डगार जाती है हम आपको जिस मशली के बारे में बता रहे हैं उससे गोलियात ट्राइगर फिश कहा जाता है यह ऐसी प्रजाती की मशली मानी जाती हैं जिसके इनसानों की तरह ही बत्तिस दांत होते हैं लेकिन यह दांत इतने नुकीले होते हैं कि इन्हें मगर मच्छों का शिकार करने में चुटकी भर का समय भी नहीं लगता इस मशली की बनावत आमतोर पर उस मशली की तरह है जिसे हम अपने आसपास या किसी नदी समुद्र में देखते हैं लेकिन इसका आकार काफी बड़ा है इस तरह के मशलिया ताजा और साफ पानी में और कई बड़े बड़े समुद्र में पाई जाती है और यह मगर मच्छों का शिकार करके अपना पेट भरती है गोलियाथ टाइगर फिश के पास अपने आसपास उपस्थित मांस को सूगने की एक अलग ही शक्ती होती है जिस वज़े से यह अपना शिकार करती है और यह किसी से भी नहीं डरती इस प्रजाती में पाँच तरह की नसले पाई जाती है जिसको अफरिकन टाइगर फिश के नाम से जाना जाता है यह बेहद ही आक्रमक होती है यह 5 फीट लंबी और करीब 110 पाउंड के वज़न की होती है इस तरह की भयानक मशली आपको कांगो और अफरिका की तंजानिया जील में पाई जाती है यह लगभग 10 से 15 साल से जादा जिवित रहती है जो अपने विशाल आकार के कारण बेहद ही अधभुद दिखती है इसके इसकेन का रंग अंदर की तरफ से सिल्वर और पीशे की तरफ से ओलिव होता है जिसके शिकार से पानी में कोई भी जीव नहीं बढ़ सकता है ऐसी और जानकारी के लिए देखते रहें अच्छाजी.com